प्रजाबिता ब्रह्मा कुमारी इश्वरी विश्विध्यालय के आदी रत्नों में से एक आदर्निय जग्दीश भाय छे जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन मानो कल्यान के लिए अर्पित कर दिया जिन्होंने ऐसे इश्वरी साहित्यों की रचना की जिन्ही पढ़ करके तब भी और अब भी और आने वाले समय में भी अनीक लोग प्रकाश लेते रहेंगे सत्य को पहचान पाएंगे इश्वर से जोड़ पाएंगे प्यार से परमात्मा और ब्रम्हा वत्स उन्हें संजय के नाम से भे संबोधित किया करते थे ऐसी दिव्य महान विभूती का आज 12 मैं को स्मृतिक दिवस है आएए उनकी सुन्दर स्मृतियों को देखते हैं और साथ ही उनके जीवन से प्रेरित होते हैं बहकते यादों में भ्रहता जग्देश चंडर हसीजा जी का जन्म 10 सितंबर 1929 को पवित्र शहर मुल्तान में हुआ था जो सूफियों और संतों के लिए प्रसिद्ध है प्रशिक्षन संस्थान में प्रधानचारी के रूप में कारि कीया था थे और उन्हें ब्रह्मा कुमारीज संस्था के अधिकांस साहित लिखने का गौरो प्राप्त है वै ब्रह्मा कुमारीज के मुख्य प्रवक्ता रहे और वर्ड रिनीवल, ज्याना म्रेत और प्यूरिटी के वै मुख्य संपादत भी थे एक सरल और सीधी सादे व्यक्ती उन्होंने इश्वरी सेवा में बहुत रुची ली और बहुत मेहनत भी की वै एक महान दूर दर्शी थे और उन्होंने संगठन को उसकी वर्तमान इस्थिती और अंतर रश्वी पहचान तक ले जाने में बहुत योगदान दिया वै एक मिलनसार दर्ती थे और उन्होंने ब्रह्मा कुमार भाईयों और ब्रह्मा कुमारी बेहनों की प्रतिभा को विक्सित करने में पर्याप्त रुची ली उनकी सलाह थी कि हम जो भी प्रयास करें लेकिन हमारा जीवन एक योगी का होना चाहिए इश्वरी महवाक्यों से हमें ग्यात हुआ कि वै व्यास है जिनका बहुत धिक विकास कलपना से परे है परमात्मा ने उन्हें संजे की उपादी भी प्रदान की वै उन चीजों को देख सकते थे जो सामानी लोग नहीं देख सकते ब्राता जदिश्चंडर लोगों के सच्चे पोशन करता और पालन करता थे उनके पास सिखाने की कला थे और उन्होंने कुछ दादियों सही असंखे भाईयों और बहनों को अध्यात्म के मार्ग में मार्ग दरशब किया अंत के समय ब्रहता जड़ी शन्रजी कुछ समय के लिए बीमार रहे और बारह मई 2001 को माउन जाबो में ब्रह्मा कुमारीज मुख्याले में आपने अपना नश्वर तब का त्या कर दिया